Hello friends, welcome to Pariksha Institute, it's me Purushottam Kumar. दोस्तों, आज आपकी क्लास में जो लेकर आया हूँ ये आपकी क्लास डिटरमाइनर का आपका पार्ट नंबर सेकंड है, जिसमें आप सीखने वाले हैं article the, यानी कि definite article the का यूज़ कहाँ पर होता है, किस चीज़ से पहले करते हैं, ये सारी चीज़ें आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के इस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। चलिए शुरुआत करते हैं आज की अपनी इस वीडियो की। सबसे पहले इसमें देखिए दिया गया फर्स्ट लाइन जो दी गई है वो क्या है, जब वाक्य में वाक्य में एक नाउन बोला जा चुका हो, मतलब एक वाक्य हो और उसमें एक बार एक नाउन बोला जा चुका हो और फिर से उसी को दोहराया जाए, मतलब एक बार वही नाउन आया हो, पहले से मेंशन किया गया हो एक सेंटेंस में, फिर से उसी नाउन को जब दोहराया जाता है तो उस नाउन से पहले हमें क्या लगाना होता है, द का यूज करना होता है। जैसे आप कह सकते हैं, जैसे I want a pen, यहाँ पर देखिए अ पेन आपका जो है पहले से ही मेंशन है, ठीक है, पहले से ही दोहराया गया है। फिर से but the pen should not be costly, तो यहाँ पर देखिए द पहले में आपका ए, मतलब फर्स्ट टाइम किसी नाउन का अगर वर्णन होगा तो वहाँ पर ए आपको लगाना है, एन लगाना है। लेकिन उसी नाउन को अगर एक ही सेंटेंस में दोबारा से मेंशन करना हो, दोबारा उसी के बारे में बताना हो, तो आप ध्यान दीजिए तब वहाँ पर आप लगाएंगे द, ठीक है। अगला स्टेप है, तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा कि अगर जैसे किसी चीज़ का नाम, नाम है, जैसे मान लो कोई भी चीज़ ले लीजिए, कॉमन नाउन्स, कोई भी चीज़, जैसे हमने लिखा यहाँ पर आ टीचर, लेकिन इसी चीज़ को अगर हम दोबारा मेंशन करेंगे तो क्या होगा, तब आ टीचर नहीं, तब हो जाएगा the teacher हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसमें इस चीज़ को ध्यान रखना। वही चीज़ यहाँ पर इस सेंटेंस में की गई, पहली बार में आया तो ए का यूज़ कर लिया गया, दूसरी बार अगर उसी नाउन का प्रयोग किया जा रहा है तो वहाँ पर द का यूज कर लिया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। फिर है, किसी संज्ञा के संपूर्ण वर्ग या जाति का बोध कराने के लिए, मतलब अगर कोई भी संज्ञा है उसके पूरे जाति समूह यानी कि वर्ग हो या जाति का बोध कराना हो तो हम क्या करते हैं, उससे पहले द का यूज करते हैं। मतलब कोई भी कॉमन नाउन है अगर उससे पहले हम द का प्रयोग करते हैं तो वो किसी जाति या वर्ग को संबोधित करने का काम करता है। जैसे यहाँ पर the horse is a faithful animal, तो यहाँ पर हॉर्स एक के बारे में नहीं कहा जा रहा है, लेकिन उस यहाँ पर किसके बारे में कहा जा रहा है, यहाँ पर उसकी जाति को संबोधित कर दिया गया, ठीक है। यहाँ पर किसको संबोधित किया गया है, जाति को। तो यहाँ पर जाति को संबोधित करना हो तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, जाति को संबोधित करने के लिए, जाति को संबोधित अगर करना है तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, तब वहाँ पर हम कॉमन नाउन से पहले पहले द आएगा, फिर उसके बाद में आपका कॉमन नाउन आ जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, पहले द फिर कॉमन नाउन। तो यहाँ पर देखिए the peacock has beautiful plum, तो यहाँ पर क्या दिया गया है, देखिए पीकॉक जो है यहाँ पर एक कॉमन वर्ड्स हो गया और यहाँ पर द जो प्रयोग हो रहा है ये क्या हो गया, इससे पहले article आ गया जो कि definite article है। तो ये क्या कर रहा है, कॉमन नाउन से पहले अगर हम द का प्रयोग करते हैं तो वो किसी जात या वर्ग को संबोधित करता है। चलिए देखते हैं दूसरे स्टेप में, जब कोई नाउन यूनिकनेस यानी कि अद्वितीयता का भाव प्रकट कर रहा हो, मतलब जब कोई नाउन जो है वो यूनिक हो, क्या हो, यूनिक मतलब एक ही हो, उसके जैसा अन्य कोई हो ही ना, तब यूनिक चीज़ों के लिए हम क्या करते हैं, वहाँ पर द का यूज करते हैं। जैसे the sun gives us light, तो सन जो है ये एक यूनिक चीज़ है, इसीलिए यहाँ पर इससे पहले द का यूज कर लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। ऐसे ही सन हो गया, मून हो गया, ठीक है, मून हो गया, इनसे पहले मून है, अर्थ है, इनसे पहले अगर आप यूज करते हैं तो क्या आएगा, इन सबसे पहले द का यूज किया जाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। फिर है किसी नाउन का अर्थ सीमित करने के लिए, मतलब कोई भी नाउन है उसका बढ़ा चढ़ा करके अर्थ ना दिया जाए, सीमित अर्थ रखा जाए, लिमिटेड जिसको हम कह सकते हैं, ठीक है, लिमिटेड अर्थ के लिए, लिमिटेड मीनिंग के लिए अगर हम उस जिसका यूज करते हैं तब हम क्या करेंगे, लिमिटेड मीनिंग के लिए भी द का यूज कर सकते हैं। जैसे the student in class tenth are brilliant, तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट एक कॉमन नाउन है और उससे पहले इन द क्लास टेंथ, तो यहाँ पर देखिए लिमिटेड, लिमिटेड है क्योंकि क्लास टेंथ के बारे में सिर्फ यहाँ पर डिस्कशन किया जा रहा है। तो उससे पहले हम क्या करते हैं, लिमिटेड चीज़ों को शो करने के लिए भी हम द का यूज़ कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये तो सबको ही पता होगा, सुपरलेटिव डिग्री से पहले द का प्रयोग होता है। कभी भी सेंटेंस में अगर कोई भी सुपरलेटिव डिग्री आती है तो सुपरलेटिव डिग्री से पहले द का यूज होता है। मतलब कि कह सकते हैं सबसे पहले द और द के बाद में सुपरलेटिव डिग्री होती है, सुपरलेटिव डिग्री आपकी आएगी, तो सुपरलेटिव डिग्री आपकी आ जाती है द के बाद। जैसे कि इसमें बताया गया सेंटेंस में राम इज द बेस्ट, तो द बेस्ट जो है ये क्या है, ये आपका जो है ये यहाँ से यहाँ तक ये आपका सुपरलेटिव डिग्री है। तो सुपरलेटिव डिग्री से पहले आपको दिख भी रहा होगा कि यहाँ पर द का यूज किया गया है। अब देखिए दूसरा पॉइंट हमारा क्या कहता है, दूसरा पॉइंट कहता है जब एडजेक्टिव का प्रयोग नाउन की तरह करना हो, मतलब किसी भी एडजेक्टिव को अगर आप नाउन बनाना चाहते हैं तो उससे पहले आपको द का यूज करना होगा। तो यहाँ पर देखिए दिया गया है द रिच, तो रिच क्या है, ये आपका एडजेक्टिव है और ये article आपका लग गया डिफिनिट। तो एडजेक्टिव से पहले, मतलब एडजेक्टिव से पहले अगर द लगा रहे हैं तो ये क्या करता है, एडजेक्टिव से पहले लगा हुआ द, ये पूरा नाउन बन जाता है, ठीक है। ये अब यहाँ पर जो है अगर कहें ये एडजेक्टिव है, ये article है, तो ये article और एडजेक्टिव में अब काउंट नहीं होगा क्योंकि ये नाउन बन चुका है, ठीक है। फिर है डिफिनिट प्रोनाउन के बाद, अब देखिए कुछ ऐसे डिफिनिट प्रोनाउन होते हैं जिनके बाद हमें क्या लगाना होता है, द का प्रयोग करना होता है। जैसे मोस्ट हो गया, ऑल हो गया, मैनी हो गया, देन हो गया, वन थर्ड हो गया। इसके बाद में ऑफ आता है और ऑफ के बाद में प्लूरल नाउन आएगा और प्लूरल नाउन से पहले द का प्रयोग किया जाता है, जो कि यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा सेंटेंस में। फिर है a large number the majority, यानी कि अ लार्ज नंबर और मेजोरिटी द मेजोरिटी, इन सभी से के साथ में मतलब इनके बाद में क्या करते हैं, द का यूज़ किया जाता है। यहाँ पर भी आपको देख सकते हैं यहाँ पर द का यूज किया गया है। फिर है अब देखते हैं जो फिक्स होते हैं, बिल्कुल फिक्स, उनके लिए क्या है, आपके लिए चार्ट बना दिया है मैंने, जिससे कि आपको कभी भी कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो चलिए देखते हैं निम्न नामों के साथ में, जैसे रिवर का नाम है, ठीक है, रिवर मतलब नदी, रिवर मतलब नदी का नाम हो, तो नदियों के नाम के लिए हमें क्या करना है, उनके लिए भी द का यूज़ करना है। जैसे the Ganga, the Kosi, the Krishna etcetera. ऐसे ही सी मतलब समुद्र, किसी भी समुद्र का अगर नाम है तो समुद्र के नाम से पहले आपको क्या लगाना है, द का यूज़ करना है। The Red Sea, the Arabian Sea etcetera. Ocean मतलब महासागर, ओसीन मतलब महासागर, तो महासागर अगर कोई है तो महासागर से पहले आपको क्या लगाना है, द का यूज़ करना है। जैसे कि the Atlantic Ocean, the Pacific Ocean, ऐसे ही जो भी महासागर जितने भी हैं उनसे पहले आपको क्या लगाना है, द का यूज़ करना है। अब बे, बे मतलब यानी कि खाड़ी, जो भी खाड़ी हैं उनसे पहले, यानी कि चाहे वो बंगाल की खाड़ी हो चाहे जो भी हो, तो यहाँ पर उनके नाम से पहले भी आपको द लगाना है। जैसे कि the Bay of Bengal, the Bay of Biscay etcetera. Gulf मतलब, गल्फ का मतलब होता है यहाँ पर खाई, ठीक है, गल्फ का मतलब यहाँ है खाई से, तो कोई भी खाई मतलब ये भी खाड़ी ही होती है, पहाड़ों के बीच से जो पानी बहता रहता है, खाई एक बहुत बड़ी बन जाती है, तो उसको कहते हैं गल्फ। तो गल्फ के नाम से पहले भी आपको द का यूज करना है, द गल्फ ऑफ मैक्सिको। अब कैनल मतलब नहर, नहरों के नाम से पहले यानी कि नहर जो है, नहरों के नाम से पहले भी आपको द का यूज करना है। जैसे the Panama Canal, the Suez Canal etcetera, इनके नाम से पहले आपको देखिए यहाँ पर द का यूज किया गया है। कैप, कैप जो होता है ये समुद्री एरिया जो होता है उसका एक कॉर्नर टाइप से, ऐसे ही यहाँ पर मान लो पानी होता है यहाँ से ये सब, और ऐसे कॉर्नर टाइप से जो किनारा होता है ये पहाड़ों का ऊंचा सा ये जो निकला हुआ होता है उसको कैप बोलते हैं। तो उनके नाम से पहले भी आपको द लगाना होता है। The Cape of Good Hopes, तो यहाँ पर कैप जो भी है कैप के नाम से भी पहले आपको द का यूज करना है।
फिर आते हैं डिजर्ट। डिजर्ट मतलब रेगिस्तान, ठीक है, डिजर्ट मतलब रेगिस्तान, रेगिस्तान। तो रेगिस्तान के नाम से पहले, रेगिस्तान कह लें या फिर मरुस्थल कह लें, ठीक है, इनके नामों से पहले आपको द का यूज करना है। The desert of Sahara, the Thar desert etcetera. Train मतलब ट्रेन का ट्रेन ही कर सकते हैं, रेलगाड़ी कहते हैं इसको, ठीक है। तो ट्रेन के नाम से पहले भी आपको क्या करना है, यहाँ पर द का यूज करना है। The Himgiri express, the Magadh express, the Punjab mail, the intercity etcetera. ये ट्रेन के कुछ नाम यहाँ पर मैंने लिखे हैं जिनके साथ में आपको द यूज करने लगा, मतलब कोई भी ट्रेन का नाम हो उसके साथ आप द लगा सकते हैं आसानी से। दूसरी चीज़ है एरोप्लेन। एरोप्लेन के नाम से भी पहले आप द का यूज कर सकते हैं। The Kashmir princess, the Boeing etcetera. Ship मतलब जहाज, ठीक है, जहाज जो भी है, जहाज़ों के नाम से पहले, जो भी जहाज हैं, जहाज़ों के नाम से पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। जहाज जो भी हैं उनके नाम से पहले, ठीक है, जहाज के नाम से पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। The Vikrant, the Victoria, the Queen Mary etcetera. Physical position, जो आपकी भौतिक अवस्थाएँ होती हैं उनसे पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। ऑन एट द यानी कि टॉप मतलब चोटी पर, द बॉटम तली पर, of the utter, the in front of, the bank of etcetera. जो भी पोजीशन, फिजिकल पोजीशन मतलब जो भी भौतिक अवस्थाएँ होती हैं उनसे पहले भी आप इनका यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं जियोग्राफिकल डायरेक्शन। तो यहाँ पर जियोग्राफिकल डायरेक्शन आपको कुछ अजीब लग रहा होगा, भूगोल मतलब हमारे चारों तरफ जो पृथ्वी की डायरेक्शन है उनसे पहले भी हम किसका यूज कर सकते हैं, द का। जैसे कि the east, the west, the south, the north etcetera. Physical environment, तो फिजिकल इन्वायरमेंट जो भी है जैसे कि the rain, the fog, the wind, the weather, the sea side, the sunshine, ये सब फिजिकल इन्वायरमेंट है। इनसे पहले भी आपको द का यूज कर, कर लेना है, द का यूज होता है। बात करते हैं पॉलिटिकल पार्टी की। जो भी राजनीतिक दल हैं उनके नाम से पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं, जैसे कि the Bharatiya Janata party, the Congress party, the Rashtriya Janata Dal. तो यहाँ इन ये जितनी भी पार्टी है उनके नाम से पहले आपको द का यूज करना ही करना है। रिलीजियस कम्युनिटी, अब देखिए जो भी कम्युनिटी कम्युनिटी है उन, उनके नाम से पहले भी आपको द का यूज करना है, जैसे कि द हिंदू, द सिख, यानी कि जो भी धर्म है धर्म को लेकर के बताया गया, जो भी धर्म है उनसे पहले भी आपको द का यूज करना है। द मुस्लिम्स, द क्रिश्चियंस, तो इनसे पहले जो भी कम्युनिटी है इनसे पहले भी आपको द का यूज करना है। फिर आता है द रिलीजियस बुक, जो हमारी धार्मिक पुस्तकें हैं, ठीक है, धार्मिक ग्रंथ हैं, उनसे पहले भी आपको द का यूज करना है, जैसे the Gita, the Mahabharata, the Ramayana, the Quran, the Holy Bible etcetera. ये सभी जो भी हमारी धार्मिक पुस्तकें हैं उनसे पहले आपको द का यूज करना है।
फिर बात करते हैं यहाँ पर कुछ आर्म फोर्स, जो भी सुरक्षा बल हैं, ठीक है, हमारे जो सुरक्षा बल है, आर्म फोर्स जो भी सुरक्षा बल है, उनके नाम से पहले भी आपको द का यूज करना है। जैसे the police, the army, the navy, the air force etcetera. Government branches, अब देखिए सरकार की जो शाखाएँ होती हैं, सरकार की जो शाखाएँ हैं उनसे पहले भी आपको द का यूज करना है। जैसे कि जैसे the executive, the legislative, the ministry of finance, the tax department, the judiciary. तो शाखाएँ जो भी हैं गवर्नमेंट की, हमारी सरकार की जितनी भी शाखाएँ, उनसे पहले भी हम द का यूज करेंगे। बात करते हैं होटल और रेस्टोरेंट। तो होटल का नाम हो या रेस्टोरेंट का नाम हो, उससे पहले भी हम द का यूज कर सकते हैं। जैसे the Maurya, the grand grand hotel, the Taj hotel, the smart international etcetera. तो यहाँ पर द सम्राट इंटरनेशनल एक्सेट्रा, मतलब कोई भी नाम से पहले यहाँ पर आप लोग कह रहे होंगे the Maurya, the grand hotel, तो इस तरह से आप नाम कुछ देख रहे होंगे तो आप सोच रहे होंगे इनसे पहले तो द आना नहीं चाहिए, लेकिन आ सकता है अगर होटल और रेस्टोरेंट का नाम है। बात करते हैं थिएटर एंड क्लब की। तो क्लब हो या थिएटर हो, उनके नाम से पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। The lion club, the Apsara etcetera. Museum and library, जो भी म्यूजियम है उनके नाम से पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। The muse, the British museum, the British library. लेकिन पार्लियामेंट के पूर्व द का प्रयोग नहीं होता है। ध्यान रखिएगा कि पार्लियामेंट का जो भी वर्ड शब्द होगा उससे पहले आपको द का यूज नहीं करना है। पार्लियामेंट मतलब होता क्या है, पार्लियामेंट कहते हैं सांसद को, ठीक है। यहाँ पर आप उससे पहले द का यूज नहीं करेंगे। बात करते हैं नेक्स्ट, तो आता है न्यूज़पेपर, मतलब किसी भी न्यूज़पेपर का नाम होगा। अगर किसी भी न्यूज़पेपर का नाम है तो उससे पहले द का यूज आपको कर लेना है। जैसे the Hindustan Times, the Indian Express, the New York Times. तो ये कुछ आपके न्यूज़पेपर के नाम हैं जिनसे पहले आप द का यूज़ कर सकते हैं। न्यूज़पेपर कोई भी हो उसके पहले आपको द लगाना ही लगाना है। बात करते हैं इंपॉर्टेंट बिल्डिंग की। तो कुछ महत्वपूर्ण हमारी इमारतें होती हैं, उनसे पहले भी आपको द लगाना है। जैसे the White House, the Rashtrapati Bhavan, the Parliament Street. यदि पहले किसी व्यक्ति का नाम लगा हो तो द का प्रयोग नहीं करेंगे, मतलब इनसे पहले अगर किसी व्यक्ति का नाम लगा हो तो आप द का यूज नहीं करेंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं एम्पायर, मतलब सम्राट। जो भी सम्राट हैं, सम्राटों के नाम से पहले भी हम द का यूज करेंगे। जैसे the Roman empire, the Mughal empire, ठीक है, इस तरह के जो भी नाम आएंगे ऐसे, तो आप उनसे पहले द का यूज कर सकते हैं। हिस्टोरिकल बिल्डिंग, अब कुछ आती हैं ऐतिहासिक इमारतें, तो ऐतिहासिक इमारतें जो भी हैं उनसे पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। जैसे the Qutub Minar, the Red Fort, Taj Mahal etcetera.
डायनेस्टी, डायनेस्टी मतलब जैसे कुछ वंशज होती हैं तो वंशों जो वंश डायनेस्टी हैं उनसे पहले हम द का यूज कर सकते हैं, जैसे Gupta dynasty, the Mauryan dynasty etcetera. ऐसी बहुत सी चोल डायनेस्टी, ऐसे बहुत सी डायनेस्टी हैं तो उनके नाम से पहले आप यूज कर सकते हैं द का। बात करते हैं हिस्टोरिकल पीरियड एज, तो हिस्टोरिकल पीरियड टाइम्स जो है उससे पहले भी हम द का यूज कर सकते हैं, जैसे the Victorian period, the Victorian age, Elizabeth age etcetera. Historical events, तो कुछ हमारे जो हिस्टोरिकल इवेंट्स हैं, ठीक है, उनसे पहले भी आप इनका घटनाएँ जो घटी हैं उनसे पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। The French revolution, the Russian revolution, the battle of Panipat, sorry Panipat, the quit India movements, ठीक है। तो ये कुछ हमारे बैटल्स, घटनाएँ जो घटी हैं हमारे इतिहास में, उनसे पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। दूसरी चीज़ सबसे अहम बात ये आती है, जो हमारे ऑर्डिनल नंबर्स होते हैं, द फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, इन सभी से पहले भी आप द का यूज कर सकते हैं। द का यूज कर सकते नहीं, होता ही है, ठीक है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, जो भी हमारे वाद्य यंत्र होते हैं, ठीक है, और इन्वेंशन, दूसरी चीज़ मतलब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, वाद्य यंत्र, वाद्य यंत्र जो भी हैं वो, दूसरी चीज़ आविष्कार, आविष्कार, आविष्कार हो और वाद्य यंत्र हो, उनसे पहले आप द का यूज कर सकते हैं। जैसे वाद्य यंत्र क्या दिया गया है इसमें, जैसे तबला, ठीक है, बांसुरी, तबला हो गया, बांसुरी हो गया, बांसुरी, ये आपके वाद्य यंत्र हो गया। अब बात करते हैं आविष्कार की, तो यहाँ पर जैसे लिख दिया हमने टेलीफोन, ये आविष्कार हो गए, टेलीफोन, ठीक है, रेडियो, टेलीफोन हो गया, रेडियो। इन सबसे पहले आपको क्या लगाना है, द का यूज कर लेना है यहाँ पर द। तो हमने English में नहीं लिखा, Hindi में लिख दिया है, नो प्रॉब्लम्स। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसी के साथ आपका द की जो भी प्रॉब्लम्स थी वो सॉल्व हो गई होगी। अगर आपका कोई डाउट रहता है तो लिख भेजिए हमें कमेंट बॉक्स में, मैं इस पर वीडियो आपको बना करके और पूरा सोल्यूशन करके दे दूंगा।